ना वसी पार्ट नमबर 5, अब इसमें हमने स्केर रूट फाइंड करना है, होल नमबर हमारे पास है, प्रू होल 14 वार 25, सबसे पहले हम उतना होल फिनिश करेंगे, 25 तूट फिप्टी प्लेस से फोर्टी तूट हमारे पस क्या आ जाएगा, 64 वार 25, हमने इसका क्या पाइंड इसका ना रीड, 11, 122, 4, 233, 9, 4, 4, 16, 5, 5, 25, 6, 6, 36, 7, 7, 14, 8, 8, 64, अमारे पस क्या आ जाए, 8, 8, 64, इसी तरह 5, 5, 25, तो 64 by 25 का हमारे पस क्या रूट क्या आ गया, 64 by 25 का स्क्या रूट हमारे पस क्या आ गया, 8 by 5, अगर आप इसको होल में कनवाइट करना चाहते हैं, तो 8 by 5 को डिवाइट कर लें, 5, 105, यहां पर 3 रहा जाएगा, 1 होल, 3 by 5, I understand, question 3, find square root decimal, अब हमने किस का find करना है, square root decimal by division method, Q3. Part 1 आपके पास है. अगर हमने डेसिमल का स्केयर रूल करना है. हम कैसे पाइंट करेंगे? पर पाइंट आप लेकेंगे. 0.0529 अगर पाइंट में वैल्य हो तो इसमें प्यार बनाने का रूल कि है. पाइंट से प्स्टार्ट करते हैं. पाइंट से लेफ्ट और पाइंट से राइंट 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 से र 2 2s are 4, 2 2s are 4, 5 minus 4, हमारे पस अंसर के रहेगा 1, next way will come down 29, now 129 is there, यहां पर देखें, 2 में 2 प्लस के रहें, हमारे पस के रहेगा 4, आप 4 के साथ को ऐसा नमर लें, जिसको multiply, उसी नमर सके नहीं है, तो 129 से less अंसर आना चाहिए, जैसे 45 multiply by 5, 5 5s are 25, 5 is there, 2 will go 4 carry, 5 4s are 20, 21, 22, 225, it is too much, now we will do 43 3s are, 3 3s are 9, 4 3s are 12, 43 3s are 129, 43 3s are 129, 0 answer has come, now square root of 0.0529 का, square root by deviant method, हमारे पस के answer है, 0.23 4-1, 5, 6, 7, 9, 10 2, 2, 1, 3 3, 5, 6, 7, 10 1, 2, 1, 2, 1 झाल झाल